नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का हमारे आज की इस नए वीडियो में। तो आज हम बात करेंगे हिस्ट्री वाले पोर्शन की। मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ट्रेंडिंग क्वेश्चन है। आप सबको अच्छे से करना है, एग्ज़ाम बहुत ही कम समय बचा है, एडमिट कार्ड सबका आ चुका है। ओके, तो चलिए देखते हैं। वीडियो शुरू करूं उसके पहले मैं आपको एग्ज़ाम पैटर्न बता देता हूँ। टाइम टू आवर्स का है, मैक्सिमम मार्क्स थ्री हंड्रेड के हैं, question paper फोर सेक्शन में डिवाइड है, निगेटिव मार्किंग नहीं है। फिर से सुन लीजिए, निगेटिव मार्किंग नहीं है, मतलब डेढ़ सौ क्वेश्चन पूरे करके आने हैं आपको, सही हो या गलत हो कैसे भी करके आओ, डेढ़ सौ करके आओ। अगर छोड़ के आते हो तो आप ऑक्सफोर्ड लायक नहीं हो। <laughs> ठीक है, तो चार सेक्शन कौन-कौन से होते हैं? ऑक्सफोर्ड का मतलब जो हमारा इलाहाबाद विश्वविद्यालय है, बहुत ही प्यारा विश्वविद्यालय है, बीएचयू से लाख गुना अच्छा है। ठीक है, बीएचयू वाले कुछ गाली भी देना शुरू कर देंगे <laughs> कमेंट सेक्शन में, लेकिन भाई जो रियलिटी है वो रियलिटी है। बीएचयू से लाख गुना अच्छा है, ये मैं खुलकर कहता हूँ, बहुत सारे प्रूफ और एविडेंस मैं दे सकता हूँ। बीएचयू को बनाने वाला भी अपने इलाहाबाद विश्वविद्यालय का स्टूडेंट रह चुका है। ठीक है, तो, तो बात की बात है, तो गाली वाली मत देना यार। तो चलिए देखते हैं पहले। तो चार सेक्शन होते हैं, लैंग्वेज और लिटरेचर, जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ एक करना है। बीए की बात कर रहा हूँ मैं, बीए एलएलबी में दोनों करने होते हैं। तो बीए में सिर्फ एक करना है, या फिर हिंदी करिए या इंग्लिश करिए, पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर के। दूसरा बात, दूसरा सेक्शन जो होगा वो जनरल अवेयरनेस का पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर के सबको करने हैं। मेंटल एबिलिटी पच्चीस क्वेश्चन पचास नंबर के। टेस्ट सब्जेक्ट जिसमें सात सब्जेक्ट होते हैं, ज्योग्राफी हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, हिस्ट्री हो गया, लॉजिक हो गया, हिंदी हो गया, संस्कृत हो गया, उर्दू हो गया, ठीक है, सिविक्स हो गया। तो सात सब्जेक्ट होते हैं जिसमें आपको तीन सब्जेक्ट एग्ज़ाम सेंटर में जब आपके सामने पेपर और सीबीटी मोड रहेगा तब आपको करना है। ये मत पूछिएगा कि मुझे सिलेक्ट कब करना है, आप पढ़ते रहिए, जो वहाँ आएगा वो कर लेना, ठीक है। ये मेरा Instagram है, आप यहाँ follow कर लीजिए, बहुत सारे प्रैक्टिस सेट आपको मिलेंगे। अगर अभी तक नहीं किया है प्रैक्टिस सेट, सात प्रैक्टिस सेट जीएस के हैं, सात प्रैक्टिस सेट मेंटल एबिलिटी के हैं, अभी आने वाले समय में मैं और कराने वाला हूँ। तो पहला क्वेश्चन देखते हैं, टोडरमल। सॉरी, मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बता देता हूँ, जैसे कि ट्रैवलर्स जो फिक्स चीज़ें हैं, जैसे जीएस की बात करें तो दो क्वेश्चन आपका जीएस में मिल जाएगा और हिस्ट्री अगर आप ले रखे हैं तो उसमें दो तीन क्वेश्चन उसमें मिल जाएंगे। तो ये हो गया फॉरेन ट्रेवलर्स की बात मैं कर रहा हूँ। फॉरेन ट्रेवलर्स कितने होते हैं? बहुत सारे होते हैं, जैसे ह्योन सांग हो गया, इब्न बतूता हो गया, मोरक्को मार्को पोलो हो गया, मैगस्थनीज हो गया, निकोलो कॉन्टी हो गया। ये चार पांच जो हैं बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हैं और इम्पोर्टेंट हैं। ह्योन सांग की बात करें तो ये आया था कब भारत में? हिंदुस्तान में 630 एडी से 645 एडी के बीच रुका था।
ये चाइनीज़ ट्रेवलर है और जब ये आया था भारत, जब रुका था, तब उस समय हर्षवर्धना की सुप्रीमेसी थी, मतलब भारत में हर्षवर्धन का सम्राट, साम्राज्य था, ठीक है। और इसकी जो रिकॉर्ड है, the record of the western world was written by him, ये इसीलिए पॉपुलर है ह्यून सॉन्ग। और उस रिकॉर्ड का नाम है साई यूकी, साई यूकी चाइनीज़ है ना, गधा है ये। इब्न बतूता की बात करते हैं तो इब्न बतूता जो है ये भी जो है ये मोरक्कन ट्रेवलर था, ठीक है, मोरक्कन ट्रेवलर था। और ये जो आया था ना, तब टाइम पीरियड भारत में था मोहम्मद बिन तुगलक का, 1333 एडी की बात है जब ये रुका था भारत में आके, 1333 से 1347 के बीच में। ओके, उस समय टाइम पीरियड किसका था? मोहम्मद बिन तुगलक का। ये चीज़ आपको याद रखनी है कि किस समय आया था वो और किस देश से आया था। तो मोरक्कन ट्रेवलर था, मोहम्मद बिन तुगलक के टाइम पीरियड में आया था। और इसने एक बहुत ही अच्छी, अ, रिकॉर्ड लिखा है, रिटर्न लिखा है, बुक रिटर्न की है, उसका नाम है Rihla, R I H L R I H L A, Rihla, ठीक है। रिहला से बहुत सारे रिकॉर्ड मिल जाते हैं इंडियन कॉन्टेक्स्ट के। और तीसरा चौथा जो ट्रेवलर था, फॉरेन ट्रेवलर, उसका नाम है मार्को पोलो। मार्को पोलो जो है ना, वो आया था बारह सौ बानवे एडी में, 1292 एडी टू 1294, दो ही साल हिंदुस्तान में रुक पाया था ये। और ये है यूरोपियन ट्रेवलर। ओके, कहाँ से आया था? यूरोप से आया था। ओके, जब ये आया था हिंदुस्तान में तो उस समय हिंदुस्तान में एक, अ, देवी का, समझ रहे हैं ना, देवी का, देवी का साम्राज्य था। उस देवी का नाम कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मा-, अ, क्योंकि उस समय लेडी, लेडी रूल कर रही थी इंडिया को, सदर्न इंडिया को। तो लेडी, उस लेडी का नाम बताइए आप लोग कमेंट सेक्शन में। मैगस्थनीज की बात करते हैं, बहुत ही पॉपुलर है। मैगस्थनीज ने एक बुक लिखी है जिसका नाम है इंडिका। अगर इंडिका, इस पे बहुत सारे क्वेश्चन बहुत कई बार आ चुके हैं इंडिका को लेके, इंडिका का राइटर कौन है, लेकिन ऐसे इस बार नहीं आने वाला है, बस उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं। जैसे ये जब मैगस्थनीज आया था तो टाइम पीरियड किसका चल रहा था, सुप्रीमेसी किसकी थी हिंदुस्तान में, तो चंद्रगुप्त मौर्य की सुप्रीमेसी थी, अशोक का बाबा <laughs> अशोक का बाबा। फिर उसके बाद ये एम्बेसडर, किसका एम्बेसडर था ये, ये सेल्यूकस निकेटर था, सेल्यूकस निकेटर का एम्बेसडर था, मतलब कि चंद्रगुप्त के साले का <laughs> एम्बेसडर था मैगस्थनीज। क्योंकि हेलेना जो थी, ये ऐसे क्वेश्चन आते हैं, मैं इसलिए रिलेट कर रहा हूँ। हेलेना जो थी चंद्रगुप्त की वाइफ थी, ठीक है, सेल्यूकस की बहन थी, बेटी थी कि बहन थी ये मुझे नहीं याद है, सॉरी।
तो ये हो गया। और चंद्रगुप्ता के नाम पे एक क्वेश्चन और आता है जो कि उसको ग्रीक में क्या बोला जाता है, चंद्रगुप्त को ग्रीक में क्या बोला जाता है, तो सैंड्रोकोटस बोला जाता है। क्या बोला जाता है उसको? सैंड्रोकोटस। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2018 में आ चुका है इलाहाबाद विश्वविद्यालय में, जब मैंने दिया था। <laughs> निकोलो कॉन्टी, निकोलो कॉन्टी की बात करें 1420 एडी से 1421 एडी, ये शासन, शासनकाल नहीं है, ये रुका था हिंदुस्तान में, और ये इटालियन मर्चेंट था <laughs> जैसे सोनिया गांधी हैं, ठीक है, सोनिया गांधी भी इटली की हैं। तो निकोलो कॉन्टी जो है इटालियन मर्चेंट था, और ये कब आया था? जब टाइम पीरियड था विजयनगर में देवराय फर्स्ट का, देवराय फर्स्ट का विजयनगर में जब शासनकाल चल रहा था तब ये आया था निकोलो कॉन्टी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चंस देखते हैं, ये बहुत ज़्यादा हो गया, सॉरी। पहला क्वेश्चन है, Todarmal is associated with the revenue system known as. तो जो टोडरमल का रेवेन्यू सिस्टम है उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है जब्ती या फिर जब्त, ओके। तो टोडरमल है कौन? टोडरमल मैं आपको बता दूं, ये अकबर के कोर्ट का एक मेंबर है। जैसे अकबर के यहाँ नवरत्न थे ना, तो नवरत्न के बारे में आपको पता होना चाहिए, इससे क्वेश्चन पुटअप होते हैं। नवरत्न की बात करता हूँ मैं, बीरबल हो गया नंबर एक पे, गाने वाला तानसेन हो गया, अबुल फजल हो गया लिखने वाला, फैजी हो गया संगीतकार, शायद संगीतकार ही है, मान सिंह हो गया और टोडरमल हो गया, ठीक है। टोडरमल क्या था? फिनेंस मिनिस्टर था, वित्त मंत्री था अकबर के शासनकाल में। इसने, इसने ही रेवेन्यू सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया था, जिसका नाम जब्त है, ओके। ये बहुत ही अच्छा मीन्स ठीक ठाक था टैक्सेशन सिस्टम, जिसको दाहसाला भी बोला जाता था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। The original name of Tansen the greatest musical musician of the court of Akbar was. तो अकबर के दरबार के सबसे बड़े संगीतकार तानसेन का मूल नाम क्या था? तो वो मूल नाम था, अ, राम रतन पांडे, सॉरी राम तनु पांडे था। करेक्ट ऑप्शन बी है आपका, थोड़ा सा इसमें मिस्टेक हो गई है, तो राम तनु पांडे करेक्ट ऑप्शन है। Question number three, of the so called nine gems of the court of Akbar, the one who was a reputed poet of Hindi was. ये जो अकबर के दरबार के तथाकथित नवरत्न थे, तो उसमें हिंदी का प्रतिष्ठित कवि कौन था? तो अब्दुल रहीम खाने खाना था। करेक्ट ऑप्शन आपका तीसरा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। ये सिर्फ और सिर्फ मेडिवल हिस्ट्री का क्वेश्चन मैं करा रहा हूँ, इसके पहले मॉडर्न हिस्ट्री और Ancient History करा चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा तो प्लेलिस्ट में जाइए, सारा कुछ देख डालिए। Question number four, the greatest historian of the reign of Akbar who wrote Akbarnama and Ain Akbari was.
तो सही कौन सा है इसमें? अकबर के शासन का सबसे बड़ा इतिहासकार जिसने अकबरनामा और आईन अकबरी लिखा था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो करेक्ट ऑप्शन अबुल फजल है। ओके, क्वेश्चन नंबर फाइव देखते हैं। Akbar granted the present site of Amritsar to Sikh Guru. ये क्वेश्चन बिल्कुल भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो टर्म आ रहा है सिख गुरु, ठीक है, सिख गुरु जो आ रहा है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अकबर ने सिख गुरु को अमृतसर की वर्तमान जगह दी थी, तो वो उन गुरु का नाम था क्या? अमरदास जी, ठीक है। तो यहाँ सिख गुरुओं की बात करता हूँ जिसकी, जिससे कि हिस्ट्री में भी क्वेश्चन आते हैं और जीएस में भी क्वेश्चन आते हैं। तो जैसे पहले गुरु और आखिरी गुरु, मतलब दस गुरु हैं सिखों में, तो दस गुरु में पहला गुरु जो है गुरु नानक देव जी, सॉरी गुरु नानक देव जी, ठीक है, जिनका जन्म हुआ था चौदह अप्रैल उन्नीस सौ <laughs> अरे यार, चौदह अप्रैल चौदह सौ उनहत्तर, ठीक है, fourteen sixty nine, fourteen April fourteen sixty nine. और लास्ट गुरु जो थे गुरु गोविंद सिंह जी थे, ठीक है। इनका जन्म हुआ था बाईस दिसंबर, बाईस दिसंबर 1665 को। और उसके बीच में बहुत सारे गुरु हैं जिनको, जिनके बारे में जानना तो इम्पोर्टेंट है, लेकिन point, exam point of view important नहीं है। जैसे गुरु अमरदास जी हो गए, गुरु अंगद जी हो गए, गुरु रामदास जी हो गए, गुरु अर्जुन देव जी हो गए, गुरु हरगोविंद जी हो गए और गुरु हरिराय जी हो गए। अब आपको मैंने इतने बता दिए, दो नहीं बताए हैं, आठवें नंबर के गुरु और नौवें नंबर के गुरु। जिसको पता है कमेंट सेक्शन में बताए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। Mansabdari system was founded by Akbar, the Mansabdars were. Mansabdari जो सिस्टम था अकबर ने इंट्रोड्यूस किया था, बहुत अच्छी बात है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? डी होगा। मनसबदार कौन-कौन से हैं इसमें? मनसबदार जो हैं तैंतीस कैटेगरी के मनसबदार होते थे। नहीं पता तो जान लो, पूछ सकता है कि कितने टाइप के मनसबदार होते थे अकबर के टाइम पीरियड में। तो तैंतीस कैटेगरीज होती थी मनसबदार की। ये रैंक वाले होते थे, पोजीशंस वाले होते थे, बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है। तो एक क्वेश्चन और आ सकता है, मेन फीचर्स ऑफ मनसबदारी। चार ऑप्शन दे दिया गया, तीन फीचर हैं, एक फीचर नहीं है, या फिर एक फीचर है, तीन नॉन फीचर हैं। तो आपको फाइंड करना होगा क्या फीचर है क्या नहीं है। तो मेन फीचर की बात करें तो इसमें क्या था, the king himself appointed the mansabdar, समझ रहे हैं, राजा खुद मनसबदार को अपॉइंट करता था। और दूसरा फीचर जो है, ये जो सैलरी मिलती थी ना, इनको डिसाइड थी कि सैलरी जो है मनसबदार को कैश में मिलेगी, कैश दिया जाएगा, ओके, चेक नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं।
The most important poet at the court of Mahmud of Ghazni who wrote Shahnama and is regarded as the immortal Homer of the East was. Ghazni के महमूद के दरबार का सबसे महत्वपूर्ण कवि जिसने शाहनामा लिखा और उसे पूर्व का अमर होमर माना जाता था। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है? फिरदौसी। ठीक है, next question, question number 8। During the course of his numerous invasions Muhammad Ghori before his conquest in the second battle of Tarain was defeated by. Correct option C है Chalukya king Virna second of Gujarat, Prithviraj Chauhan third of Ajmer. ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन दोनों है। अब ये बैटल ऑफ तराइन जो आ रहा है, बैटल ऑफ तराइन आपको पता होना चाहिए कि फर्स्ट बैटल कब हुआ था, किसके बीच हुआ था, सेकंड बैटल कब हुआ था, किसके बीच हुआ था। तो रिवाइज कर लीजिए अगर आपको पता भी है तो। 13 नवंबर 1191 में पहला बैटल हुआ था तराइन का। किसके बीच में हुआ था? ये पृथ्वीराज चौहान जी के बीच में हुआ था। और एक घुरीद राजा था, घुरीद किंग, अ, इसका नाम था, कुछ अजीब नाम था, मुआजिल, मुआजिल दीन करके था। ठीक है, ये जो प्लेस था, लोकेशन था बैटल ऑफ तराइन का, उस लोकेशन का नाम है तरोरी, करनाल के पास है, हरियाणा में। ठीक है, उत्तर प्रदेश। और जो सेकेंड बैटल ऑफ तराइन है वो 1192 में है। ठीक है, 1192 में हुआ था, जिसमें ये घुरीद जो था वो जीत गया था। पहले में पृथ्वीराज चौहान जीते थे, दूसरे में वो घुरीद की विक्ट्री हो गई थी। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Question number 9, Muhammad Ghori laid the foundation of the Turkish empire in India by defeating, by defeating क्या? A and B, Prithviraj Chauhan in the second battle of Tarain, Jayachanda in the battle of Chandawar. Battle of Chandawar important है, इसको याद कर लेना। कमेंट सेक्शन में बताइए बैटल ऑफ चंदावर कब हुआ। प्रश्न संख्या 10वां देखते हैं। It is said that Muhammad bin Bakhtiyar Khalji, one of the commanders of Muhammad Ghori, conquered Nadia, one of the capitals of Bengal, with only 18 horsemen. The king of Bengal, who then fled barefoot from his palace, was. तो लक्ष्मण सेन, उसका क्या नाम था? D is the correct option, Lakshman Sen, नंगे पांव भाग गया था जो। तो करेक्ट ऑप्शन आपका बी है। ऐसा कहा जाता है कि मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी मोहम्मद गौरी के कमांडरों में से एक में से न केवल 18 घुड़सवारों के साथ नादिया, बंगाल की राजधानियों में से एक, पर विजय प्राप्त की, बल्कि बंगाल का राजा जो तब अपने महल से नंगे पैर भाग गया था, उसका नाम आपको बताना है। तो लक्ष्मण सेन करेक्ट ऑप्शन है।
प्रश्न संख्या 11 देखते हैं। The Buddhist universities of Nalanda and Vikramshila in Bihar were destroyed during the invasion of. तो ये बहुत ही गलत हुआ है नालंदा विश्वविद्यालय के साथ फिलहाल। तो नालंदा विश्वविद्यालय जो है फिफ्थ सेंचुरी का फाउंडेशन, इसकी फाउंडेशन कब हुई थी? फिफ्थ सेंचुरी में, पांचवी सदी में, ठीक है। तीन बार इस पर आक्रमण किया गया इसको ना विनष्ट करने के लिए, नष्ट करने के लिए। कुमार गुप्त जो आपको पता होना चाहिए नालंदा का फाउंडर कौन है, कुमार गुप्त ने इसको बनवा के खड़ा किया। सबसे भयानक जो इस पर आक्रमण हुआ था वो हुआ था उन्नीस, अ, उन्नीस सौ नहीं यार, वो हुआ था ग्यारह सौ तिरानवे में, ठीक है। सबसे बड़ा विनाशकारी हमला ग्यारह सौ तिरानवे में किया था बख्तियार खिलजी ने, ठीक है। मुझे मिल जाए गोली मार दूं इसे। तो बख्तियार खिलजी ने किया था। दो वर्षों तक, दो तीन सालों तक उसकी आगे आग उसमें जो लगाई थी नालंदा विश्वविद्यालय में, वो जलती रही, ठीक है। इतना बड़ा विश्वविद्यालय था उसका, दुनिया का सबसे बड़ा पुस्तकालय था उसी विश्वविद्यालय में, बहुत सारी चीज़ें थी। प्रश्न संख्या बारह देखते हैं। The real founder of the Sultanate of Delhi and its first dynasty was, क्या है करेक्ट ऑप्शन? दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक और उसका पहला राजवंश क्या था? वह था C is the correct option, Iltutmish, ठीक है। Haziya, the daughter of Iltutmish, the only woman ruler in the history of medieval India, ascended the throne with the support of, D is the correct option, all the above, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन फटाफट यार, वीडियो बंद होने वाला है मेरा। Question number 15, the first medieval ruler to propound the divine theory of kingship was. Kingship के दिव्य सिद्धांत को प्रतिपादित करने वाला पहला मध्यकालीन शासक था तो वह था Balban. Balban is the correct option, ठीक है। वो propounded the theory of divine theory of kingship. Question number 16 देखते हैं। The Firat Sultan, Sultan of Delhi to cross the Narmada and move to the south was, कौन सा था? अलाउद्दीन खिलजी था। नर्मदा को पार करने और दक्षिण में जाने के लिए दिल्ली का फिरत सुल्तान था, कौन था? अलाउद्दीन खिलजी था। सत्रह देखते हैं। The only known ruler in the history of India to have fixed the prices of different commodities, rigidity enforced quality control and ensured easy availability of essential commodities. बात को समझ रहे हो कि नहीं यार? Have fixed the price of different commodities, बस इतना समझ लो। Price of different commodities rigidity इसने फिक्स कर दी थी। उस सुल्तान का नाम क्या है? तो अलाउद्दीन खिलजी नाम है उसका। ये भी किसी गधे से कम नहीं था। <laughs> Question number 18, Alauddin Khilji rigidly enforced market control और economic regulation for, C is the correct option, both A and B.
Building up a large and contented army with small salaries and the general welfare of the people, reason यही था, ठीक है। अलाउद्दीन खिलजी ने बाजार नियंत्रण या आर्थिक नियमों की सख्ती से लागू किया। उद्देश्य क्या था उसका? The general welfare of the people and building up a large and contented army with small salaries. समझ रहे हैं ना, ये उद्देश्य था। प्रश्न संख्या 19 देखते हैं। Muhammad bin Tughlaq transferred his capital from Delhi to Devagiri which he named Daulatabad because Devagiri को दौलताबाद इसने कन्वर्ट कर दिया था। तो डी करेक्ट है, करेक्ट ऑप्शन डी है। रीजन आप लोग पढ़ सकते हैं। Delhi was insecure on account of Mongol invasion, Devagiri was normally centrally located, ठीक है। From Devagiri he wanted to corpulate, corpulate the conquest of the south, ये रीजन था। 20 देखते हैं। The sultan who completed the conquest of the south and broke the political barrier between the north and the south was, तो सी करेक्ट ऑप्शन है इसका, मोहम्मद बिन तुगलक। दक्षिण की विजय को पूरा करने वाले सुल्तान ने उत्तर और दक्षिण के बीच राजनीतिक बाधाओं को तोड़ दिया था, तो मोहम्मद बिन तुगलक था वो शासन, शासक। 21 देखते हैं। The famous Moorish from Morocco traveller Ibn Battuta who visited India recorded his experiences in a book entitled Safarnama और रेहला, मैंने आपको ऊपर ही बता दिया था, was appointed Qazi of Delhi by Sultan Muhammad bin Tughlaq, ठीक है। मैंने ये भी बताया था कि किसके टाइम पे, इससे देख लो कितने क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं, उस एक बात से कितने क्वेश्चन मिल रहे हैं कि ऐसे क्वेश्चन पूछता है, यही तरह, इसी तरह का, इस यही तरीका है क्वेश्चन पूछेगा। अब ऐसे थोड़ी पूछ लेगा कि मोरक्कन ट्रेवलर जो आया था उसका नाम क्या बताइए, उसका कब आया था ये बताइए, ऐसे नहीं पूछता। अब यहाँ देखो सब कुछ बता के आपसे वो पूछ रहा है कि मोहम्मद बिन तुगलक डायरेक्टली नहीं पूछा कि इस किसके टाइम पीरियड में आया था, समझ रहे हैं ना। तो क्वेश्चन वही रहेगा, आपको समझने की फेर होगी। क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं। The most important aspect of Sultan, ये कौन सा है? सुल्तान फिरोज तुगलक, ये तो मैंने पहली बार सुना है। <laughs> सुल्तान फिरोज तुगलक जो भी है, कंस्ट्रक्टिव पॉलिसी वॉज, हिंदी में क्या है, सुल्तान फिरोज तुगलक की रचनात्मक नीति का सबसे महत्वपूर्ण पहलू था, क्या था? नहरों और कुओं की खुदाई। ये तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन ये फिरोज कौन है यार, ये नहीं समझ में आ रहा है। Sultan Firoz Tughlaq, sorry. Question number 24 देखते हैं।
The Sultan of Delhi who transferred two monolithic Mauryan pillars, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, monolithic Mauryan pillars to Delhi to beautify his capital was, क्या नाम है उसका? फिरोज तुगलक। ये सॉरी जो यार ऊपर नहीं था, ये फिलरज, ये फिरोज तुगलक है। वेरी सॉरी, वेरी सॉरी, माफ़ी कान पकड़ के, ये फिरोज तुगलक है। तो इसका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है? The digging of canals and well, the most important aspect of Sultan Firoz Tughlaq constructive policy. Firoz Tughlaq की जो इंपॉर्टेंट कंस्ट्रक्टिव, कंस्ट्रक्टिव पॉलिसी थी वो यही थी कि उसने कुएँ खुलवाए थे, खुदवाए थे, नहर खुदवाई थी, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, फिरोज तुगलक नाम है उसका। तो ये हो गया Delhi to beautify his capital, इसमें भी फिरोज तुगलक है। दिल्ली का सुल्तान जिसने अपनी राजधानी को सुशोभित करने के लिए दो अखंड मौर्य स्तंभों को दिल्ली स्थानांतरित कर दिया था, तो फिरोज तुगलक नाम था उसका। Timur invaded, Timur invaded, invaded India. Taimur पे बहुत ही बहस चलती है मीडिया में, आज तक वाला बहुत दिखाता है, सुसु कर दिया तैमूर ने, वो भी दिखाएगा। Timur invaded India and ordered general massacre of the people, लेकिन बहुत गधा है तैमूर, समझ रहे हैं ना बात को, हिंदुस्तान के लिए बहुत ही खतरनाक इंसान था। Timur invaded India and ordered a general massacre of people of Delhi during the reign of, तो ए इज द करेक्ट ऑप्शन है इसमें नासिरुद्दीन महमूद। तैमूर ने भारत पर आक्रमण किया और दिल्ली के लोगों के शासनकाल में एक सामान्य नरसंहार का आदेश दिया। तो नासिरुद्दीन महमूद, ऐसे लोगों को आज की हिं-, फिल्म इंडस्ट्री अपने बच्चों के नाम रख रही है, तो समझ सकते हैं क्या हाल है इस बॉलीवुड का। सुशांत के साथ क्या हुआ आपको पता ही है। तो फिलहाल वीडियो को बंद करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अच्छे से, पढ़ाई करिए, समय कम है। कोई भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, Instagram का लिंक है वहाँ ड-, चले जाइए, प्रैक्टिस सेट सारे सॉल्व कर डालिए, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं कल, मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना।